अगर आपने भी गुलाब के प्लांट को गमलों के अंदर लगाया हुआ है या फिर ज़मीन के अंदर लगाया हुआ है और आप चाहते हैं आपके प्लांट पर भी, जैसे मेरे प्लांट पर अब बहुत सारी बर्ड्स आ रही हैं फ्लावर की, इस तरीके से आप भी अपने प्लांट पर बर्ड्स चाहते हैं फ्लावर की और ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावर आए आपके गुलाब के प्लांट पर, तो इसके लिए आपको क्या करना है उससे जुड़ी हुई जानकारी मैं आपको इस video में शेयर करने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों video को स्टार्ट करते हैं। साथ ही दोस्तों चैनल पे फर्स्ट टाइम को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, video अच्छी लगे video को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो देखिए दोस्तों मैंने अपने यहाँ पे एक गुलाब का प्लांट जिसको मैंने ज़मीन के अंदर लगाया हुआ है, आज इसको लगे हुए पूरे एक साल हो चुके हैं। एक साल के बाद देखिए जो मेरे प्लांट पर जो इसकी यहाँ पे ब्रांचेस है उस पर देखिए बहुत सारी बर्ड्स आ रही हैं, जिसमें फ्लावर भी आएंगे अभी। और इस पर देखिए इतनी सारी बर्ड्स आ रही हैं जिसमें फ्लावर की मात्रा भी ज़्यादा आने वाली है। अब मैं आपको शेयर करता हूँ इसका सीक्रेट क्या है। एक तो प्लांट की आपको समय पर कटिंग करनी है, यानी जब आपको प्लांट्स में क्या है, जब फ्लावर आपका सूख जाए उसके बाद, यानी एक सीजन आता है जब फ्लावर नहीं आते प्लांट पर, उस समय में हमें अपने प्लांट की कटिंग कर देनी है। कटिंग और प्रूनिंग समय पे करनी है। कटिंग और प्रूनिंग करने से क्या होगा, एक तो ब्रांचेस ज़्यादा आएंगे हमारे प्लांट पर, जब ब्रांचेस ज़्यादा बनेंगे तो फ्लावर भी ज़्यादा आएंगे। दूसरा जो काम हमें समय पे करना है वो है fertilizer का। हमें अपने प्लांट पर समय पे fertilizer देने हैं। fertilizer में आप वर्मी कंपोस्ट या फिर गोबर की सड़ी हुई खाद दे सकते हैं। साथ ही बात करें सर्दी के समय में आप लिक्विड fertilizer अपने प्लांट में ज़रूर दें, जिसमें आप मस्टर्ड केक लिक्विड fertilizer का यूज कर सकते हैं। साथ में आप चाय की पत्ती का लिक्विड fertilizer भी अपने प्लांट में दे सकते हैं। और बहुत सारे लिक्विड fertilizer हैं जो हमारे गुलाब के प्लांट के लिए आप काफ़ी अच्छे होते हैं, जैसे बनाना लिक्विड fertilizer आता है हमारा, काफ़ी सारे fertilizer अवेलेबल होंगे आपको मार्केट में। तो अगर आप अपने घर पे बना रहे हैं होममेड तो उसका भी यूज अपने प्लांट में ज़रूर कीजिए। लेकिन समय पे हमें अपने प्लांट में fertilizer देना है ताकि हमारे प्लांट की ग्रोथ अच्छी रहे, और ग्रोथ अच्छी रहेगी तो प्लांट में ब्रांचेज ज़्यादा आएंगे और इससे फूल ज़्यादा प्लांट पर हमारे बनेंगे। थर्ड काम जो हमें करना है, अपने प्लांट पे स्प्रे करनी है। नीम ऑयल की स्प्रे या फिर लौंग के तेल की स्प्रे हम कर सकते हैं। पंद्रह दिन में एक बार आपको स्प्रे ज़रूर कर देनी है, जिससे हमारे प्लांट पर कीड़े मकोड़े और रोग ना लगे। अगर आपके पास लकड़ी की राख है
तो उसका छिड़काव आप प्लांट पर ज़रूर करें। एक तो लकड़ी की राख के अंदर पोटेशियम होता है जो हमारे प्लांट के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है और इसके छिड़काव से हमारे प्लांट पर रोग भी कम लगते हैं और जो फूल रहेगा हमारा वो स्वस्थ रहेगा। तो अगर आपके पास लकड़ी की राख अवेलेबल है तो उसका छिड़काव आप प्लांट पर ज़रूर करें। तो बस आपको ये तीन काम समय पे करने हैं। अगर ये तीन काम आप समय पे करेंगे तो आपके भी गुलाब के प्लांट पर इतनी सारी बर्ड्स आएंगी और फ्लावर की मात्रा भी ज़्यादा रहेगी।